नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पहल क्लासेज में। आज दोस्तों बात करेंगे हम 21 सितंबर के current affairs के बारे में। तो शुरू करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन, हाल ही में राजस्थान सरकार ने राज्य के सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग पारिस्थितिकी तंत्र को विकसित करने के लिए किस बैंक के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो दोस्तों वो किया है भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक। राइट आंसर कौन सा हो जाएगा इसका? डी। तो दोस्तों बात करें अपन स्मॉल इंडस्ट्री डेवलपमेंट बैंक की बात करें तो ये इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों लखनऊ में। कहाँ पे है? लखनऊ, उत्तर प्रदेश। और इसकी स्थापना दोस्तों 2 अप्रैल 1990 में हुई थी। इस समझौता ज्ञापन के अंतर्गत दोस्तों राजस्थान का उद्योग विभाग और S S I D B I राज्य में एमएसएमई को वित्तीय तकनीक और विपणन और निर्यात सहायता प्रदान करने के लिए मिलकर काम करेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, पहले राजस्थान की बात कर लेते हैं दोस्तों। राजस्थान की इंडिया के मैप में देखें तो स्थिति यहाँ पे है, लोकेटेड बना हुआ है। तो इसके पड़ोसी राज्य की बात करें अपन तो पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात, तो ये इसके पड़ोसी राज्य हैं। और दूसरा इंटरनेशनल सीमा की बात करें तो दोस्तों इसकी पाकिस्तान की सीमा भी लगती है। राजस्थान के मुख्यमंत्री की बात करें दोस्तों तो श्री अशोक गहलोत जी हैं और राज्यपाल हैं दोस्तों कलराज मिश्र और राजधानी है इसकी जयपुर। अगला क्वेश्चन, टाइटन कंपनी ने किस बैंक के साथ मिलकर भारत की पहली संपर्क रहित पेमेंट घड़ी टाइटन पे लॉन्च की है? तो दोस्तों वो किया है State Bank of India. Right answer हो जाएगा इसका ए। इस तकनीक के जरिए ग्राहक आरबीआई के दिशा निर्देशों के तहत बिना पिन डाले दो हज़ार रुपये तक का भुगतान कर सकते हैं। टाइटन पे घड़ी एक संपर्क रहित डेबिट कार्ड के रूप में कार्य करेगी। इन घड़ियों द्वारा भुगतान सुविधा देश में दो मिलियन से अधिक संपर्क रहित मास्टर कार्ड सक्षम पीओएस मशीनों पर उपलब्ध होगी। पीओएस मतलब दोस्तों पॉइंट ऑफ सेल, जो अपन मॉल में जब अपन करते हैं, शॉपिंग करते हैं तो उस टाइम अपन जो आ, कार्ड से जो पेमेंट करते हैं, जो मशीन डिवाइस होती है उसको पीओएस बोलते हैं, ठीक है, पॉइंट ऑफ सेल। अगला क्वेश्चन, टाइटन की बात कर लेते हैं दोस्तों। पहले टाइटन के जो अध्यक्ष हैं दोस्तों वो हैं एन मुरुगनंथम। टाइटन कंपनी की स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। टाइटन कंपनी का जो मुख्यालय है दोस्तों वो है बेंगलोर, कर्नाटका में। एसबीआई के अध्यक्ष आपको पहले भी बता चुका हूं दोस्तों, वह हैं रजनीश कुमार जी। इसका मुख्यालय मुंबई, महाराष्ट्र में स्थित है।
अगला क्वेश्चन, हाल ही में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने वैश्विक आयुर्वेद शिखर सम्मेलन के किस संस्करण का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों वो संस्करण है चौथा, राइट आंसर हो जाएगा इसका डी। इसका जो विषय था दोस्तों वो था emerging opportunity for Ayurveda during pandemic. इस शिखर सम्मेलन का उद्देश्य आयुर्वेदिक प्रतिरक्षा मॉडल को वैश्विक स्तर पर हेल्थ is one और इम्यूनिटी थ्रू आयुर्वेदा के नाम से के समाधान के रूप में प्रदर्शित करना था। दोस्तों बात करते हैं अपन दोबारा इसके डिटेल में थोड़ी बात बता देता हूँ इसके बारे में। इस वैश्विक आयुर्वेदिक शिखर सम्मेलन का आयोजन दोस्तों सी आई आई भारतीय उद्योग परिसंघ केरला द्वारा आयुष मंत्रालय आयुर्वेदा योग और प्राकृतिक चिकित्सा यूनानी सिद्ध और होम्योपैथी की साझेदारी में Ayurveda medical association of India A M A I Ayurvedic भारतीय आयुर्वेदिक चिकित्सा निर्माता संगठन ए एम एम ओ आई और आयुर्वेदिक अस्पताल प्रबंधन संघ ए एच एम ए के सहयोग से किया गया था। इसके अलावा यह संयुक्त राज्य अमेरिका यूएस में national Ayurvedic medical association N A M A Switzerland में Swiss Ayurvedic doctor and therapist association द्वारा Ayurvedic medicine in the Netherland द्वारा भी समर्थित रहा है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति मोसा तोरे का निधन हो गया? तो दोस्तों वो थे माली गणराज्य के। कहाँ के थे? माली गणराज्य के। राइट आंसर हो जाएगा इसका डी। मोसा तोरे माली गणराज्य के 1968 से उन्नीस सौ इक्यानवे तक राष्ट्रपति रहे थे। इनका जन्म दोस्तों 1936 में कायस माली में हुआ था। माली गणराज्य की राजधानी दोस्तों बमाको है और यहाँ की मुद्रा है पश्चिम अफ्रीकी सी एफ ए फ्रैंक। ठीक है, अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना की शुरुआत की है? तो दोस्तों वो स्टेट है गुजरात। राइट आंसर हो जाएगा इसका डी। इस योजना में महिलाओं के समूह को ब्याज मुक्त ऋण प्रदान करेगी। एम एम यू आई के अंतर्गत शहरी क्षेत्रों में पचास हजार संयुक्त देयता और अर्निंग समूह का गठन किया जाएगा। इसकी इसी तरह ग्रामीण क्षेत्रों में पचास हजार ऐसे समूह भी बनाए जाएंगे। गुजरात की बात करें दोस्तों, गुजरात का कैपिटल गांधीनगर, इसकी पॉपुलेशन है दोस्तों छः पॉइंट सत्ताईस करोड़ 2013 के अनुसार। यहाँ के गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत और चीफ मिनिस्टर विजय रूपानी जी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, Detain literary peace prize life time achievement award 2020 का किसने जीता है? तो दोस्तों वो है मार्गरेट एटवुड। राइट आंसर हो जाएगा इसका ए। यह अवार्ड का नाम दिवंगत अमेरिकी राजनयिक के नाम पर रखा गया है। इन्होंने उन्नीस सौ पचानवे के बेसनाई शांति समझौते की अगुवाई की थी। यह पुरस्कार शांति, सामाजिक न्याय, वैश्विक समझ समझ को बढ़ावा देने के लिए साहित्य की शक्ति को चिन्हित करने के लिए दिया जाता है। मार्गरेट एटवुड कविता, कथा, गैर काल्पनिक निबंध और हास्य पुस्तकों की विपुल लेखिका रही हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा पर ब्रिक्स देशों की शीर्ष सुरक्षा अधिकारियों की किस क्रम की बैठक आयोजित हुई है? तो दोस्तों वो ये दसवीं, राइट आंसर हो जाएगा इसका डी। राष्ट्रीय सलाहकार राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की दसवीं बैठक ब्रिक्स के वर्तमान अध्यक्ष रूस द्वारा आयोजित की गई। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका समूह के शीर्ष सुरक्षा अधिकारियों की आभासी बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस बैंक ने नए वर्टिकल इमर्जिंग एंटरप्रेन्योर्स बिजनेस की शुरुआत की है? तो दोस्तों वो है बंधन बैंक। राइट आंसर हो जाएगा इसका सी। बंधन बैंक का हेडक्वार्टर है दोस्तों कोलकाता में। इसके सीईओ हैं चंद्रशेखर घोष और इसके फाउंडर भी कौन है, संस्थापक जो हैं वो भी चंद्रशेखर घोष ही हैं। एक नई वर्टिकल को ग्राहकों की अनबैंक और अंडरबैंक सेगमेंट की उभरती ज़रूरतों की सहायता करने के लिए लॉन्च किया गया है। इस वर्टिकल उद्यमी बनाने की चाह रखने वाले ग्राहकों को ग्राहकों की यात्रा में इस सेगमेंट का समर्थन करने का पर ध्यान केंद्रित रहेगा। इसके अलावा माइक्रो लोन के अलावा vertical micro home loan, micro market loan और माइक्रो इंटरप्राइज लोन का भी प्रबंध करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बाबू शिवान का निधन हो गया, वो एक थे, तो दोस्तों वो थे एक तमिल फिल्म निर्देशक। राइट आंसर हो जाएगा इसका डी। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस बैंक ने ग्राहक सेवाओं का विस्तार करने के लिए आई लीड 2.0 सिस्टम का सिस्टम को लॉन्च किया है? तो दोस्तों वो है केनरा बैंक। राइट आंसर हो जाएगा इसका सी। केनरा बैंक का हेडक्वार्टर दोस्तों बेंगलोर में। सीईओ हैं लिंगम वेंकट प्रभाकर और इसके फाउंडर हैं दोस्तों अम्माबाई सब्बाराव और इसकी फाउंडर स्थापना हुई थी एक जुलाई 1906 में। सार्वजनिक क्षेत्र में ऋणदाता केनरा बैंक ने lead management system I lead 2.0 launch किया है। यह प्रणाली ग्राहकों के लिए कहीं भी कभी भी कहीं भी कभी भी की तर्ज पर अपनी सेवाओं को प्रदान करने के लिए शुरू की गई है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस व्यक्ति को खाद्य प्रसंस्करण प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तो दोस्तों वो दिया गया है नरेंद्र सिंह तोमर। राइट आंसर हो जाएगा इसका सी।
ठीक है, इन्हें अतिरिक्त प्रभार हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा संविधान के अनुच्छेद पिचहत्तर के खंड दो के तहत तत्काल प्रभाव से केंद्रीय मंत्रिपरिषद से हरसिमरत कौर बादल के इस्तीफा के स्वीकार करने के बाद सौंपा गया है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस व्यक्ति को यूएन की 2020 क्लास ऑफ 17 यंग लीडर की सूची में शामिल किया गया है? तो दोस्तों वो है उदित सिंघल। राइट आंसर हो जाएगा इसका ए। भारतीय युवा उदित सिंघल को सतत विकास लक्ष्यों के 2020 क्लास ऑफ 17 यंग लीडर्स के लिए चुना गया है। Udit Singhal class to send के संस्थापक हैं, जो कि दिल्ली के कांच के कचरे की चुनौतियों से निपटने के लिए एक शून्य अपशिष्ट पारिस्थितिकी तंत्र पर आधारित एक पहल है। अगला क्वेश्चन, विश्व बैंक के 2020 मानव पूंजी सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान रहा है? तो दोस्तों वो स्थान रहा है एक सौ सोलहवां। राइट आंसर हो जाएगा इसका डी। भारत के वार्षिक मानव सूचकांक सूचकांक में एक सौ सोलहवां स्थान प्राप्त किया है। पिछले साल यह एक सौ पंद्रहवें स्थान पर रहे थे। यह सूचकांक पूरी दुनिया में मानव सूची के प्रमुख घटकों को मापता है। 2018 में भारत का स्कोर 0.44 था और अब ये बढ़कर 0.49 हो गया है। मानव पूंजी सूचकांक 2020 में एक सौ चौहत्तर देशों की स्वास्थ्य और शिक्षा संबंधी आंकड़ों को शामिल किया गया है। बात करते हैं दोस्तों इसमें डिटेल से सूचकांक के बारे में। इससे पूर्व यह सूचकांक 2018 में जारी किया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है दोस्तों, ये इससे पहले 2020 से पहले कब किया गया था? 2018 में। इस सूचकांक में सिंगापुर के शीर्ष स्थान पर प्राप्त हुआ था। इसके पश्चात हांगकांग, चीन, चीन दूसरे पे, जापान तीसरे और दक्षिण कोरिया चौथे और कनाडा पांचवें स्थान पर रहा है। सूचकांक में सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिकन को सबसे अंतिम अर्थात एक सौ चौहत्तरवें स्थान पर रखा गया है। इसके पश्चात चाड एक सौ तिहत्तरवें, दक्षिण सूडान एक सौ बहत्तरवें, नाइजर एक सौ इकहत्तरवें और माली एक सौ सत्तरवें स्थान पर रहा है। इस सूचकांक में भारत को एक सौ सोलहवां स्थान स्कोर माइनस जीरो पॉइंट फोर प्राप्त हुआ है, जबकि वर्ष 2018 में एक सौ सत्तावन देशों में एक सौ पंद्रहवें स्थान पर था। भारत के पड़ोसी देशों में बात करें तो दोस्तों श्रीलंका थे इकहत्तरवें, नेपाल एक सौ नौवें, भूटान एक सौ इक्कीसवें तथा पाकिस्तान एक सौ चौवालीसवें स्थान पर रहा है। ब्रिक्स देशों में भारत के अलावा चीन को पैंतालीसवां, रूस को इकतालीसवां, ब्राज़ील को इक्यानवां और दक्षिण अफ्रीका को एक सौ पैंतीसवें स्थान पर रहा है।
बात करते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, आज का अंतिम क्वेश्चन। जिबूती आचार संहिता जिसे हाल ही में खबरों में देखा गया वह क्षेत्र से किस क्षेत्र से जुड़ी हुई है? तो दोस्तों वो है समुद्री मामले में। राइट आंसर हो जाएगा इसका बी। 16 सितंबर 2020 को भारत का एक पर्यवेक्षक के रूप में जिबूती आचार संहिता में शामिल हो गया। जिबूती आचार संहिता को जेद्दा संशोधन भी कहा जाता है। यह एक क्षेत्रीय सामुद्रिक सुरक्षा सहयोग समझौता है जिसमें 2008 में इंटरनेशनल समुद्री संगठन द्वारा स्थापित किया गया था। तो दोस्तों आज के current affairs में इतना ही, मिलते हैं कल सुबह एक बार फिर से, तब तक के लिए धन्यवाद। और दोस्तों जो चैनल पे जो पहली बार जुड़े हैं, पहली बार चैनल पे हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, चैनल लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा जिससे आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए। तो दोस्तों जय हिंद, जय भारत।